Good evening students, YouTube channel IndiaOldDays में एक बार फिर से आपका स्वागत है। आज हम इस वीडियो में संगम काल की संस्कृति के बारे में जानकारी प्राप्त करेंगे। तो इससे पहले वाले वीडियो में हमने संगम काल क्या था, संगम काल की शासन व्यवस्था के बारे में पढ़ लिया था और अब हम पढ़ेंगे संगम काल की संस्कृति। संगम काल दक्षिण भारत के प्राचीन इतिहास का एक कालखंड है। यह कालखंड ईसा पूर्व तीसरी शताब्दी से लेकर चौथी शताब्दी तक फैला हुआ है। यह नाम संगम साहित्य के नाम पर पड़ा। सुदूर दक्षिण भारत में कृष्णा एवं तुंगभद्रा नदियों के बीच के क्षेत्र को तमिल प्रदेश कहा जाता था। इस प्रदेश में अनेक छोटे छोटे राज्यों का अस्तित्व था, जिनमें चेर, चोल, पांड्य प्रमुख थे। दक्षिण भारत के इस प्रदेश में तमिल कवियों द्वारा सभाओं एवं गोष्ठियों का आयोजन किया जाता था। इन गोष्ठियों में विद्वानों के मध्य विभिन्न विषयों पर विचार विमर्श किया जाता था। इसे ही संगम के नाम से जाना जाता है। 100 ईस्वी से 250 ईस्वी के मध्य दक्षिण भारत में तीन संगमों का आयोजन किया गया। सर्वप्रथम इन गोष्ठियों का आयोजन पांड्य राजाओं के राजकीय संरक्षण में किया गया था, जिसकी राजधानी मदुरई थी। तो पांड्य राजाओं की राजधानी कहाँ थी? मदुरई। संगम साहित्य के अध्ययन से हम ईसा के आरंभिक शताब्दियों के सुदूर दक्षिण की सभ्यता की जानकारी प्राप्त करते हैं। इस युग के राज्य परस्पर संघर्ष में उलझे हुए थे। फिर भी संगम काल में शासन व्यवस्था, सामाजिक दशा, आर्थिक दशा, धार्मिक दशा का विकास हुआ था। अब पढ़ते हैं हम संगम काल की शासन व्यवस्था, जिसके बारे में हम अलग से भी वीडियो बना चुके हैं, ठीक है। तो देखिएगा, संगमकालीन साहित्यानुसार इस समय राजा का पद वंशानुगत वंशानुगत होता था, जो ज्येष्ठता पर आधारित था। राजा का चरित्रवान, प्रजापालक, निष्पक्ष एवं संयमी होना अनिवार्य था। राजसभा को मनडाय कहा जाता था, जहां राजा द्वारा न्यायिक कार्य किए जाते थे। अपने जीवन काल में ही राजा युवराज की उन्नति कर देते थे। युवराज को कोमहन तथा अन्य पुत्रों को इलेंगो कहा जाता था। राजा के निसंतान मरने पर मंत्रियों तथा प्रजा द्वारा राजा का चुनाव किया जाता था। राजा का जन्मदिन इस युग में महोत्सव के रूप में मनाया जाता था। राजाभिषेक का प्रचलन नहीं था, लेकिन राजा के सिंहासनारूढ़ होने के समय उत्सव का आयोजन किया जाता था। अब देखिएगा सामाजिक व्यवस्था। तो प्राचीन तमिल समाज का स्वरूप मूलतः जनजातीय था, परंतु कृषि क्षेत्र में धीरे धीरे परिवर्तन हो रहा था। धीरे धीरे पुरानी नातेदारी व्यवस्था टूट रही थी एवं वैदिक वर्ण व्यवस्था स्थापित हो रही थी। किंतु संगम युग में स्पष्ट से वर्ण विभाजन देखने को नहीं मिलता है। क्षत्रिय और वैश्य वर्ण नहीं थे। संगम जातियां। संगम युग में सेनानायक को एनादि की उपाधि दी जाती थी। चोल और पांड्य राज्यों में सैनिक और असैनिक दोनों प्रकार के अधिकारियों के पद पर बेलार या धनी किसान की नियुक्ति की जाती थी। शासक वर्ग को अरसर कहा जाता था और इस वर्ग के लोगों के बेलारों से वैवाहिक संबंध होते थे। खेत मजदूर को कडेसियर कहा जाता था। खेत मजदूरों के लिए ओटियोर और विलय वल्लार शब्द मिलते हैं। इनके अतिरिक्त अनेक व्यवसायिक वर्ग भी थे। पुलेन अर्थात जाति, जो पुलेन जाति है वह रस्सी की चारपाई बनाते थे। तमिल प्रदेश की उत्तरी सीमा पर मलवर नामक लोग रहते थे। उनका पेशा डाका डालना था। अनियार शिकारियों की एक जाति थी। संगम युग में हमें तीव्र सामाजिक विषमता का बोध होता है। धनी लोग ईंट और सुर्खी के मकानों में और गरीब लोग झुग्गी झोपड़ियों में रहते थे। अस्पृश्यता थी, परंतु दास प्रथा नहीं थी। संगम काल में दास प्रथा नहीं थी। कुछ विशेष पेशों के अंतर्गत आने वाले लोगों में लोहार, जिन्हें कोलम कहा गया, बढ़ई, तच्चन, नमक का व्यापारी कबन, अनाज का व्यापारी कुलवा, वस्त्रों का व्यापारी बैवान निकम और स्वर्ण व्यापारी पौन अर्थात वाणिकम थे। बाद में ये व्यापारी वर्ण व्यवस्था के अंतर्गत आ गए। तोलकापियन में वर्णन मिलता है कि तमिल समाज वर्णों में विभाजित था। तमिल समाज वह वर्णों में विभाजित था, ऐसा कौन कहता है? तोलकापियन। इसके अनुसार विवाहों को आर्य द्वारा एक संस्कार के रूप में स्थापित किया गया था। तमिल देश में स्त्री और पुरुष के सहज पढ़ने को पांच तिन्नई कहा जाता था। एक पक्षीय प्रेम को ककीरई कहा जाता था। औचित्यहीन प्रेम को पेरू निंदणे कहा जाता था। अब देखिएगा संगम काल की धार्मिक दशा। ऋग्वेद में उल्लेखित उत्तरी भारत में आर्य दस्यु संघर्ष के समान उत्तर और दक्षिण भारत के सांस्कृतिक संपर्क में संघर्ष के तत्व नहीं मिलते। अगस्त्य और कौंडिन्य ऋषि का दक्षिण भारत से पर्याप्त संबंध रहा है। वहाँ अनेक मंदिर अगस्त्येश्वर नाम से प्रसिद्ध हैं, जहाँ शिव की मूर्तियां स्थापित हैं। एक परंपरा के अनुसार पांड्य राजवंश के पुरोहित अगस्त्य वंश के पुरोहित होते थे। ऐसी ही एक परंपरा अनुश्रुति में ऐसा माना जाता है कि तमिल भाषा तथा व्याकरण की उत्पत्ति अगस्त्य ने की। पुरनानूरु तथा लोकपियम के तोलक्का लोक सॉरी पुरनानूरु तथा तोलक्कापियम के अनुसार अगस्त्य का संबंध द्वारका से था। महाभारत या पुराणों में भी दक्षिण में कृषि के विस्तार से अगस्त्य का संबंध स्पष्ट जोड़ा गया है।
तमिल देवता, दक्षिण भारत में मुरुगन की उपासना सबसे प्राचीन है। बाद में मुरुगन का नाम सुब्रमण्यम हो गया और स्कंद स्कंद कार्तिकेय से इस देवता का एकीकरण हो गया। पुहार में इंद्र के सम्मान में उत्सव मनाया जाता था। कोरनाबाई विजय की देवी थी। मुरुगन शिकार के देवता थे। बहेलिया जाति के लोग कोरले की उपासना करते थे तथा पशुचारक कृष्ण की पूजा करते थे। उस समय पूजे जाने वाले मुख्य देवता इस प्रकार से थे: कुरुंजी, मुरुगन, पलय, कोरनावाई, मुलय, मेयन, मरुदम, इंद्र, नेतल और वरुण। इस प्रकार संगम साहित्य में दक्षिण के राजनीतिक, आर्थिक एवं सामाजिक स्थिति का बोध कराता है। इस साहित्य ने भारतीय साहित्य की न केवल धरोहर में वृद्धि की है, बल्कि तत्कालीन समाज का सही चित्रण करके भारतीय समाज इतिहास में एक महत्वपूर्ण कड़ी का कार्य किया है। अब देखिएगा संगम काल की व्यापार व्यवस्था कैसी थी। उपहार के द्वारा आर्थिक पुनर्वितरण होता था। समृद्ध और शक्तिशाली वर्ग में तीन प्रकार के लोग थे, वेतर, वेलिट और वेलार। व्यापार लेन देन का सबसे सामान्य तरीका वस्तु विनिमय था। तमिल प्रदेश में वस्तु विनिमय प्रणाली में ऋण व्यवस्था नहीं थी। किसी वस्तु पर, किसी भी वस्तु पर निश्चित राशि का ऋण लिया जा सकता था। बाद में उसी प्रकार तथा उसी मात्रा में वही वस्तु लौटा दी जाती थी। यह प्रथा कुरिटिरपई कहलाती थी। विनिमय दर निश्चित नहीं थी। धान और नमक दो ही ऐसी वस्तुएँ थी जिन, जिनकी निश्चित विनिमय दर थी। धान की समान मात्रा के बराबर नमक दिया जाता था। दूरस्थ व्यापार, उत्तर भारत एवं सुदूर दक्षिण के बीच व्यापार की चर्चा चौथी ईसा पूर्व से ही ज्ञात होती है। प्राचीन बौद्ध ग्रंथों से जिस मार्ग का संकेत मिलता है वह गंगा घाटी से गोदावरी घाटी तक जाता था। यह दक्षिणापथ के नाम से जाना जाता था। कौटिल्य ने दक्षिण भारत मार्ग के अनेक नाम गिनाए हैं। उत्तर और दक्षिण के बीच व्यापार के अधिकांश मुद्दे विलास की वस्तुएँ थी, जैसे मोती, रत्न और स्वर्ण। उत्तम किस्म के वस्त्रों का व्यापार भी होता था। उत्तर के उत्तरी काले मृदभांड सुदूर दक्षिण में भी लोकप्रिय थे। ठीक है, दक्षिण भारत में भी आहत सिक्के मिले हैं। विदेश व्यापार, निर्यात की वस्तुएँ मसाले, रत्नमणि, इमारती लकड़ी और हाथी दांत थे। पेरिप्लस के अनुसार टिंडिस, मुजरिस, नेलसिंडा पश्चिमी समुद्र तट पर महत्वपूर्ण बंदरगाह थे। पेरिप्लस में अरगुडू या उरेउर नामक स्थान की भी चर्चा करता है। यहाँ से अर्गटिक नामक मलमल का निर्यात किया जाता था।
लेखक आगे कहता है, मलमल बहुत बड़े पैमाने पर मसालिया में होता था। उत्तर में बसे प्रदेश दोसर ने अर्थात उड़ीसा का विशेष उत्पादन हाथी दांत था। ठीक है, चोल राज्य में पुहार जो कावेरी पट्टनम भी कहलाया। पांड्य युग में सालियूर और चेर राज्य में बंदरगाह नामक बंदरगाह प्रमुख है। ठीक है, चोल राज्य में पुहार, पांड्य युग में सालियूर और चेर ये प्रमुख बंदरमा बंदरगाह थे। चेरों की प्राचीन राजधानी कुरियूर बंजीपुर से रोमन सामग्री प्राप्त होती है। मुजरिस में रोमन सम्राट अगस्त्य का मंदिर रोमन रोमनों में के द्वारा बनाया गया है। वीरुकाम पलिया नामक स्थान चोर चेल और पांड्य राज्य के संगम स्थल के रूप में है। ठीक है, रोम के अतिरिक्त मिस्र, अरब, चीन और मालदीव के साथ व्यापार होता था। इस समय व्यापारिक स्थल मार्ग कारवां का नेतृत्व करने वाले सार्थवाह को बासातुस्बा एवं समुद्री सार्थवाह मानानिकम कहा जाता था। सिक्के प्राचीन तमिल साहित्य में कुछ सिक्के भी मिले हैं। उदाहरण के लिए कासु, कनम, पोन और वेनपोन। दस्तकारों को अपने उत्पादों पर शुल्क देना पड़ता था, उसे कारुकारा कहा जाता था। माप और तोल भूमि निवर्तन के अनुसार मापी जाती थी। भूमि व निवर्तन के निवर्तन के साथ अनुसार मापी जाती थी। सुदूर दक्षिण में माँ और वेली भूमि के माप थे। यहाँ कर देने के लिए अनाज को अम्बानम में तोला जाता था। संभवतः यह बड़ा तोल था। छोटे तोल के रूप में नाली, उलाकू और अलाक प्रचलित थे। ठीक है, देखिएगा इस वीडियो में हमने संगमकालीन संस्कृति के बारे में जानकारी प्राप्त की और इसी प्रकार से आपको और भी जानकारी हमारे YouTube channel IndiaOldDays पे मिले मिलेगी। तो बने रहें YouTube channel IndiaOldDays पे।